Hello everyone, this is Nisha Rajput, welcome you all on NR classes. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपना अकाउंट और प्रोफाइल क्रिएट करेंगे MyGov प्लेटफॉर्म पे, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अपना अकाउंट और प्रोफाइल क्रिएट करके बहुत सारे क्विज़ और कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और बहुत सारी कैश प्राइज़ और सर्टिफिकेट विन कर सकते हैं, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म पे मोस्टली क्विज़ और कंपटीशन आते रहते हैं। तो आप इस पे अपनी आईडी क्रिएट कर लीजिए। अभी भी एक लेटेस्ट क्विज़ आया हुआ है, do you know census my government platform की तरफ से, वो वीडियो भी मेरे चैनल पे है, तो आप उस वीडियो को देख लीजिए और उसमें कैश प्राइस है, आप उसमें विन कर सकते हैं। तो चलिए फिर बात करते हैं कि कैसे आप अपना जो अकाउंट और प्रोफाइल है उसको क्रिएट करेंगे। तो बिल्कुल बहुत ही सिंपल स्टेप है, उसकी हेल्प से आप इजीली क्रिएट कर सकते हैं। इससे पहले अगर अभी तक आपने एनआर CLASSES को सब्सक्राइब नहीं किया तो एनआर CLASSES को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हो वो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि कोई भी अगर चैनल पे नई वीडियो आती है तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं कैसे आप अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में गूगल में गूगल ओपन करना है और गूगल में आपको सिंपल सा टाइप करना है MyGov. कुछ नहीं करना, बिल्कुल सिंपल है। गूगल में सबसे पहले आप टाइप करेंगे MyGov. आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ही आप इस पे टाइप करके सर्च करेंगे तो आपके पास ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज में सबसे पहले ही यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले ही यहाँ पे लिखा हुआ है MyGov. तो सबसे पहले ही आपको जो ये MyGov है इसकी साइट का लिंक आपको दिख जाएगा। इस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज को आप ध्यान से देखिए, आपके पास ये पेज ओपन हो जाएगा। आप इसको स्लाइड करके देख लीजिए ऊपर नीचे, तो ये आपको मिलेगा। अब मैं आपको बता देती हूँ आपको करना क्या है। यहाँ पे देखिए आपको बिल्कुल राइट कॉर्नर में एक ये की का ऑप्शन मिलेगा। राइट कॉर्नर में आपको ये एक की का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, लॉगिन करें या फिर पंजीकरण करें। मीन्स जिसकी ऑलरेडी आईडी और अकाउंट है तो उनके लिए लॉगिन का ऑप्शन है। पंजीकरण मीन्स रजिस्ट्रेशन का है कि रजिस्ट्रेशन अगर आपको करना है तो जिसकी आईडी नहीं है वो रजिस्ट्रेशन करे, इस पे क्या करेगा, क्लिक करेगा। तो आपको रजिस्ट्रेशन पंजीकरण करे, आपके पास लैंग्वेज का ऑप्शन आ जाएगा, आप इसको इंग्लिश में सिलेक्ट कर सकते हैं।
आपको क्लिक करना है पंजीकरण करे पे। जैसे आप इस पंजीकरण करे पे क्लिक करते हैं तो आपके पास हो सकता है ये पेज ओपन हो और ना भी हो कि आप किस लैंग्वेज में सिलेक्ट करना चाहते हैं। तो जो भी लैंग्वेज आप कंफर्ट फील करें वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। वहाँ पे पंजीकरण करें, रजिस्टर करें पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके पास ये वाला पेज ओपन हो जाता है। आप इस पे देखिए और इसके बिल्कुल इस पेज पे जैसे ही नीचे आएँ तो आपके पास ये वाली चीज़ ओपन हो जाती है। मैंने यहाँ पे हिंदी में डाला हुआ है तो मेरे पास हिंदी में ओपन है। If you choose English then आपके पास ये इंग्लिश में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको राइट करना है अपना नाम, यहाँ पे आपको राइट करना है अपनी ईमेल आईडी और आप कोई भी इन्फॉर्मेशन गलत मत दीजिए, क्योंकि अगर आप किसी क्विज़ में पार्टिसिपेट करते हैं और आप उसको विन करते हैं तो जो भी आप ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर प्रोवाइड यहाँ पे फिल करेंगे उसी के ऊपर आपका नोटिफिकेशन मैसेज जो भी आप समझिए वो आएगा। तो यहाँ पे फिल करना है आपको अपना नाम, ईमेल आईडी, यहाँ पे आपको इंडिया की आप सिटीज़न है ही तो इंडिया है ही यहाँ पे। यहाँ पे फिल करना है आपको अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे फिर आप अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे आपको राइट करनी है डेट, यहाँ पे मंथ और यहाँ पे साल। जैसे ही आप ये फिल करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है अपना जेंडर और आप यहाँ पे नया खाता बनाएं, मीन्स क्रिएट न्यू अकाउंट यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। इस पे आपको क्या कर देना है, क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला एक पेज ओपन हो जाएगा। जो भी नंबर आपने यहाँ पे फिल किया है, नंबर और ईमेल आईडी दोनों के ऊपर एक ओटीपी आएगा। जो भी फ़ोन नंबर आपने यहाँ पे फिल किया है और जो ईमेल आईडी फिल की है उसके ऊपर आपके पास एक ओटीपी आएगा। आपको यहाँ पे ओटीपी फिल कर देनी है। जो भी ओटीपी आपको मिलेगी, हो सकता है थोड़ा टाइम लगे but within one minute OTP आ जाती है, नहीं तो आप रीजनरेट कर लीजिए। तो जो भी ओटीपी आएगी आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे करना है क्रिएट न्यू अकाउंट पे। क्रिएट न्यू अकाउंट पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप एक बार ध्यान से सुनिए। जब आप यहाँ पे ओटीपी फिल करेंगे तो आप यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो पेज ओपन होगा, नेक्स्ट पेज जो ओपन होगा, आपके पास ओपन होगा ईमेल आईडी और पासवर्ड का। एक बार ध्यान से सुनिए कि जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा वो होगा ईमेल आईडी और पासवर्ड का। यहाँ आपके नंबर पे, आपके फ़ोन नंबर और आपकी ईमेल आईडी पे इस ओटीपी आने के बाद एक मैसेज और आएगा और उसमें आपका पासवर्ड आएगा। आपके नंबर पे और ईमेल आईडी पे ओटीपी के बाद एक पासवर्ड आएगा। आप यहाँ पे क्रिएट न्यू अकाउंट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज जो ओपन होगा वो होगा ईमेल आईडी और पासवर्ड का। तो जो पासवर्ड आपको मोबाइल पे और ईमेल आईडी पे मिलेगा आपको वही पासवर्ड वहाँ पे फिल कर देना है और आप इसमें अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो आपने अगर आप प्रोफाइल बनाना चाहते हैं अच्छे से, मीन्स फ़ोटो लगाना चाहते हैं और पासवर्ड अपनी पसंद का भरना चाहते हैं, पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं, तो आप कैसे करेंगे? तो मैं आपको बता देती हूँ, जैसे ही आप बिल्कुल स्टार्टिंग वाले पेज पे जाएंगे जहाँ पे मैंने आपको वहाँ पे राइट कॉर्नर पे लॉगिन का ऑप्शन दिया था, तो आप जैसे ही बिल्कुल स्टार्टिंग में जाएंगे बिल्कुल फर्स्ट पे, तो मैं आपको बता देती हूँ जहाँ पे मैंने की का ऑप्शन आपको बताया था वहाँ पे आपके जो नाम है वो नाम आ जाएगा और जैसे ही आप इस पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ये बिल्कुल फर्स्ट पेज है जहाँ पे मैंने आपको की का ऑप्शन दिया था, मैं आपको बता देती हूँ। तो जब आप यहाँ पे की वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो मैं आपको बताती हूँ, देखिए जैसे ही आप यहाँ पे की वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे की के प्लेस पे आपका नाम और यहाँ पे प्रोफाइल का एक आइकन आ जाएगा। जैसे ही आप उस उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ऑप्शन एडिट प्रोफाइल, ये वाला ऑप्शन आ जाएगा edit profile, my activity points, notification, logout. तो आपको क्लिक करना है एडिट प्रोफाइल पे। जैसे ही आप एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे आपके पास आपकी इंफॉर्मेशन ओपन हो जाएगी, आपका नाम, फ़ोटो अपलोड, पासवर्ड, जो भी पासवर्ड आप फिल करना चाहें वहाँ पे पासवर्ड फिल कर सकते हैं। अगर आप फ़ोटो अपलोड करना चाहें तो फ़ोटो अपलोड करना सकते हैं। वहाँ पे चेंजेस करके आप उसको सेव कर दीजिए और आपकी प्रोफाइल रेडी हो जाएगी। तो ऐसे आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आप पासवर्ड चेंज नहीं करना चाहते तो जो पासवर्ड आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे मिला है उसको आप सेफ रखिए, क्योंकि जब आप पार्टिसिपेट करेंगे तो आपको वहाँ पे पासवर्ड और लॉगिन आईडी फिल करनी पड़ेगी। ठीक है, तो अगर वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कंपटीशन में पार्टिसिपेट कीजिए। Thank you.